आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अवनत का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है और साथ में कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अवनत का अर्थ समझते हैं। अवनत का अर्थ होता है झुका हुआ या गिरा हुआ, या फिर कोई किसी चीज़ का जब डिमोशन होता है, यानी कि कोई चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ आती है तो उसको भी अवनत होना कहते हैं। तो अवनत का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा उन्नत, और उन्नत का अर्थ होता है ऊंचा या ऊपर जाता हुआ, यानी कि कोई चीज़ जिसका प्रमोशन हुआ है, जो ऊपर गई है, उसको हम उन्नत कहते हैं। तो अवनत का उल्टा होता है उन्नत। आइए अब अवनत और उन्नत को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि पराजय के बाद उसकी आंखें अवनत हो गई, यानी कि उसकी आंखें झुक गई या नीचे हो गई। या फिर आप कह सकते हैं कि गुरुदेव के सम्मुख सभी शिष्य अवनत होकर प्रणाम करते हैं, यानी कि झुक झुक कर प्रणाम करते हैं। या फिर आप कह सकते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उन्नत तकनीकों का विकास हुआ है। या फिर आप कह सकते हैं कि उसकी उन्नत सोच ने कंपनी को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।